श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। तो आप लोगों को rakshabandhan की हार्दिक शुभकामनाएं। और मैं आपको आज बता रहा हूँ कि rakshabandhan का शुभ मुहूर्त क्या है, कब राखी बांधना चाहिए, कब से ये शुरू हुआ है, पहले किसने राखी बांधी थी, तो सारी जानकारी मैं आपको दूंगी। तो प्लीज बने रहिए इस वीडियो के साथ। rakshabandhan का पवित्र त्योहार जिसमें बहनें अपने भाइयों की लंबी उम्र के लिए प्रार्थना भी करती है और भाई बदले में अपनी प्यारी बहनों को रक्षा का वचन देते हैं। rakshabandhan का त्यौहार इस बार 19 नवंबर 2024 सोमवार के दिन मनाया जाएगा। जानकारों की माने तो rakshabandhan पर भद्रा का साया रहेगा। माना जाता है कि भद्रा जैसी अशुभ घड़ी में राखी नहीं बांधनी चाहिए। तो आज हम आपको बताएंगे कि भद्रा किस समय से किस समय तक है और राखी बांधने का शुभ मुहूर्त किस समय है। rakhi ka subhmuhurt, शुभ मुहूर्त में राखी बांधना बहुत जरूरी है और भद्रा काल के दौरान अनुष्ठान करने से बचना चाहिए। जैस हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार अशुभ माना जाता है भद्रा को। पूर्णिमा तिथि आरंभ 19 अगस्त को सुबह 3-4 बजे पूर्णिमा तिथि आरंभ हो जाएगी। 19 अगस्त को रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक रहेगी। तो आपको बता दें भद्रा काल किस टाइम तक है, मैं आपको आगे बताऊंगी। अन्य कथा के अनुसार शूर्पणखा ने अपने भाई रावण को भद्रा काल में राखी बांधी थी, जिसके कारण रावण और उसके पूरे कुल का नाश हो गया था। इसलिए कहा जाता है कि भद्रा काल में भाई को राखी नहीं बांधनी चाहिए। इस बार rakshabandhan में भद्रा का मुख सुबह दस तिरपन बजे तक से दोपहर बारह सैंतीस बजे तक रहेगा। rakshabandhan भद्रा पूछ प्रातः नौ इक्यावन बजे से प्रातः दस तिरपन बजे तक रहेगा। rakshabandhan भद्रा समाप्ति समय दोपहर एक बजकर तीस मिनट पर हो जाएगा। तो आप एक बजकर तीस मिनट के बाद ही राखी बांधें तो ज्यादा बेहतर है। इस दिन बहनें भाई की कलाई पर राखी बांधती है और उसकी लंबी उम्र की कामना करती है। इस दौरान भाई भी अपनी बहन को रक्षा का वचन देता है और क्षमता के अनुसार उसे उपहार देता है। भारत में राखी के पवित्र पर्व को बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। इसे रिश्तों में मिठास, विश्वास और प्रेम बढ़ाने वाला पर्व मना, माना जा गया है। भद्रा काल में राखी बांधने से विशेष अशुभ परिणामों की आशंका होती है। पौराणिक कहानी के अनुसार भद्रा शनिदेव की बहन है। देवी भद्रा का स्वभाव विनाश करना है, इसलिए राखी को भद्रा काल में बाहर ही बांधना उचित माना जाता है। इस पर्व को हर साल सावन मास की पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को rakshabandhan का त्योहार मनाया जाता है। इस दिन बहनें भाई की कलाई पर प्रेम और स्नेह का रक्षा सूत्र बांधती है। साथ ही बहनें अपने भाइयों की लंबी उम्र की प्रार्थना भी करती है और भाई बदले में अपनी प्यारी बहनों को रक्षा का वचन देते हैं। rakshabandhan का त्योहार इस बार 19 अगस्त 2024 सोमवार के दिन मनाया जाएगा। जानकारों की माने तो rakshabandhan पर भद्रा का साया रहेगा। माना जाता है कि भद्रा जैसी अशुभ घड़ी में राखी नहीं बांधनी चाहिए। पंचांग के अनुसार इस साल सावन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि 19 अगस्त दिन सोमवार को तीन बजकर चार मिनट सुबह ए एम से शुरू हो रही है। इस तिथि की समाप्ति 19 अगस्त को ही रात ग्यारह पचपन पी एम पर हो रही है। तो ऐसे में उदया तिथि के आधार पर rakshabandhan का त्यौहार 19 अगस्त सोमवार को मनाया जाएगा। इस साल rakshabandhan के दिन भद्रा का साया रहेगा। rakshabandhan पर भद्रा के प्रारंभ का समय सुबह में पाँच बजकर तिरपन मिनट पर है। उसके बाद वह दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। इस भद्रा का वास पाताल लोक में है। हालांकि कई विद्वानों का मत है कि यदि भद्रा का वास स्थान पाताल है या फिर स्वर्ग लोक है तो वह पृथ्वी पर रहने वाले लोगों के लिए अशुभ नहीं होती है, उसे शुभ ही माना जाता है। लेकिन कई शुभ कार्यों में पाताल की भद्रा को भी नजरअंदाज नहीं किया करते हैं। इस बार rakshabandhan वाले दिन शाम के समय में पंचक भी लग रहा है। पंचक शाम सात बजे से शुरू होगा और अगले दिन सुबह पाँच बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। पंचक सोमवार को लग रहा है, जो राज पंचक होगा। इसके अशुभ नहीं माना जाता है, यह शुभ होता है। 19 अगस्त को rakshabandhan का मुहूर्त दोपहर एक बजकर तीस मिनट से लेकर रात नौ बजकर आठ मिनट तक है। उस दिन भाइयों को राखी बांधने के लिए सात घंटे अड़तीस मिनट तक का समय मिलेगा। राखी एक प्राचीन हिंदू त्यौहार है। 2024 में rakshabandhan पर उत्तर प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और हरियाणा में सार्वजनिक अवकाश है। जैसा कि पहले खंड में बताया गया है कि राखी का त्यौहार भाई बहन के बीच के बंधन का जश्न मनाता है। यह त्यौहार देश के कई संस्कृतियों में बहुत प्रसिद्ध है, क्योंकि भाई बहन के बीच कर्तव्य और प्रेम की अवधारणा सार्वभौमिक है। त्यौहार के दिन सुबह भाई बहन अपने परिवार के साथ इकट्ठे होते हैं। बहनें सुरक्षा के प्रतीक के रूप में राखी धागे बांधती है। राखी का उपयोग पड़ोसियों और दोस्तों के बीच अन्य रिश्तों को मनाने के लिए भी किया जाता है। rakshabandhan एक मानसून त्यौहार है। तो आगे हम आपको बताते हैं। rakshabandhan एक मानसूनी त्यौहार है जिसका एक गहरा अर्थ है। बारिश का मौसम जीवन की सारी गंदगी और उलझनों को मिटा देता है। यह मौसम हमें समृद्ध और जीवन का भरपूर आनंद लेने की एक नई उम्मीद देता है। इसलिए भाई बहनों के बीच प्यार के अटूट बंधन और सौभाग्य के आगमन का जश्न मनाने के लिए श्रावण मास को पवित्र माना जाता है। और ये हमारे भगवान भोलेनाथ का भी महीना है, तो इसीलिए इसे और भी शुभ माना जाता है। आज हम आपको rakshabandhan से जुड़ी कहानी बताते हैं कि पीछे कब कौन कहाँ किस rakshabandhan से जुड़ी कहानियाँ। rakshabandhan, जिसे राखी या रकड़ी के नाम से भी जाना जाता है, भाइयों और बहनों के बीच प्यार और जिम्मेदारी का बंधन सम्मान करने के लिए दुनिया भर में हिंदुओं द्वारा मनाया जाने वाला एक खुशी का त्यौहार है। हालांकि इस छुट्टी का महत्व जैविक संबंधों से परे है, क्योंकि यह सभी लिंगों, धर्मों और जातीय पृष्ठभूमियों में लोगों को प्लेटोनिक प्रेम के विभिन्न रूपों का जश्न मनाने के लिए एक साथ लाता है। rakshabandhan शब्द का अर्थ है सुरक्षा की गांठ। हालांकि इस त्यौहार से जुड़ी रस्में अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग होती है, लेकिन उन सभी में एक धागा बांधना शामिल है। बहन या बहन जैसी आकृति अपने भाई की की कलाई के चारों ओर एक रंगीन और कभी-कभी विस्तृत धागा बांधती है, जो उसकी सुरक्षा के लिए उसकी प्रार्थना और शुभकामनाओं का प्रतीक है। बदले में भाई अपनी बहन को एक सार्थक उपहार देता है। rakshabandhan की उत्पत्ति का पता प्राचीन काल में लगाया जा सकता है। इस त्यौहार का उल्लेख तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व सिकंदर महान से जुड़ी है। कहा जाता है कि हिंदू ग्रंथों में भी rakshabandhan का कई विवरण है। ऐसी ही एक कहानी है इंद्र की पत्नी शची की, जिन्होंने शक्तिशाली राक्षस राजा बलि के खिलाफ युद्ध के दौरान इंद्र की कलाई पर रक्षा के लिए एक धागा बांधा था। यही कहानी बताती है कि पवित्र धागे का इस्तेमाल संभवतः प्राचीन भारत के ताबीज के रूप में भी किया जाता था, जो युद्ध में जाने वाले पुरुषों को सुरक्षा प्रदान करता था। और यह केवल भाई बहन के रिश्ते पर ही सीमित नहीं। भागवत पुराण में और विष्णु पुराण में यह कथा बताती है कि कैसे भगवान विष्णु ने राजा बलि को हराकर तीनों लोकों पर विजय प्राप्त की थी, जिसके बाद राजा बलि ने भगवान विष्णु से अपने महल में रहने का अनुरोध किया। भगवान विष्णु की पत्नी देवी लक्ष्मी इस व्यवस्था से सहमत नहीं होती है और राजा बलि को राखी बांधकर अपना भाई बना लेती है। इस भाव से प्रभावित होकर राजा बलि इनकी इच्छा पूरी करते हैं और लक्ष्मी भगवान विष्णु को घर वापस लाने में लाने का अनुरोध करती है। एक अन्य कहानी है गणेश की बहन देवी मनसा rakshabandhan पर उनसे मिलने आती है और उनकी कलाई पर राखी बांधती है। इससे गणेश के बेटे शुभ और लाभ प्रेरित होते हैं, जो rakshabandhan उत्सव में भाग लेना चाहते हैं लेकिन बहन के बिना खुद को अकेला महसूस करते हैं। वे गणेश को एक बहन देने के लिए राजी करते हैं, जिससे संतोषी माँ की उत्पत्ति होती है। तब से तीनों भाई बहन हर साल एक साथ rakshabandhan मनाते हैं। अपनी गहरी दोस्ती के लिए मशहूर कृष्ण और द्रौपदी rakshabandhan के दौरान एक खास पल साझा करते हैं। श्री कृष्ण युद्ध में अपनी उंगली में चोट लगाते हैं तो द्रौपदी उनके घाव पर पट्टी बांधने के लिए अपनी साड़ी का एक टुकड़ा फाड़ देती है। उसके प्रेम पूर्ण कृत्य से अभिभूत होकर कृष्ण उसकी दयालुता का बदला चुकाने का वादा करते हैं। बाद में कृष्ण एक महत्वपूर्ण क्षण में दौरान द्रौपदी की सहायता करके अपना वादा पूरा करते हैं। इसके अलावा महाकाव्य महाभारत में द्रौपदी ने कृष्ण को राखी बांधी थी, इससे पहले कि वे युद्ध के लिए रवाना होते। इसी तरह पांडवों की मां कुंती ने अपने पोते अभिमन्यु को युद्ध के लिए रवाना होने से पहले राखी बांधी थी। ये कहानियां rakshabandhan से जुड़े समृद्ध सांस्कृतिक महत्व और विविध व्याख्यानों को उजागर करती है तथा जैविक रिश्तों से परे मजबूत प्रेम और सुरक्षा के गहरे बंधन को दर्शाती है। किसानों के लिए rakshabandhan का महत्व। भारत में विभिन्न क्षेत्रों में किसान समुदाय के लिए राखी पूर्णिमा के दिन श्रावणी अनुष्ठान विशेष महत्व रखता है। बेहतर फसल के लिए वर्षा जल की प्रचुरता आवश्यक है। खेती किसानी के लिए पर्याप्त पानी मिलने का सबसे अच्छा समय मानसून होता है, इसलिए बिहार, मध्य प्रदेश और झारखंड जैसे राज्यों में किसान मिट्टी की उर्वरता के लिए उसे बहुत पसंद करते हैं। राखी के त्यौहार चौबीस में भी यही उत्सव मनाया जाएगा। मछुआरों के लिए भी रक्षाबंधन का महत्व है। देश के मछुआरा समुदाय के लिए रक्षाबंधन का त्यौहार बहुत महत्वपूर्ण है। महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात और गोवा जैसे राज्य में विभिन्न रीति रिवाजों के माध्यम से राखी का त्यौहार मनाते हैं। मछुआरा समुदाय अपनी आजीविका के लिए पूरी तरह से समुद्र पर निर्भर है। मानसून के मौसम में समुद्र के पानी पर मछलियाँ पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है, इसलिए नारियल पूर्णिमा का उत्सव भगवान वरुण को प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं। मानसून का मौसम विनाश का भी प्रतीक है। इस प्रकृति से अनावश्यक पहलुओं को पूरी तरह से खत्म कर देता है और एक नव जीवन की शुरुआत का संकेत देता है। राखी पूर्णिमा मुख्य रूप से भारत के गुजरात राज्य में मनाई जाती है। मानसून का मौसम बदलाव का भी प्रतीक है, जो एक नए रास्ते के लिए जरूरी है। इसलिए उड़ीसा, केरल, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में ब्राह्मण समुदाय श्रावण पूर्णिमा को के दिन को उपाकर्म के रूप में मानते हैं। रक्षाबंधन पूजा विधि। भारत में रक्षाबंधन मनाता है, जो एक शुभ अवसर है, जिसमें पूजा विधि नामक एक महत्वपूर्ण अनुष्ठान शामिल है। पूजा विधि शुरू होने से पहले एक दिया, रोली, सिंदूर, चावल, मिठाई और राखी से भरी एक छोटी पूजा की थाली तैयार की जाती है। बहनें अपने भाइयों के सामने एक गोलाकार तरीके से दीपक लहराते हुए और उनके माथे पर रोली लगाते हुए आरती करती है। उसके बाद वे भाई की कलाई पर राखी बांधते हुए उसके स्वास्थ्य और सफलता के लिए प्रार्थना करती है। बदले में भाई अपनी बहन को अपने स्नेह और संकेत के रूप में उपहार देते हैं और उन्हें सभी नुकसानों से बचाने का संकल्प लेते हैं। पूजा विधि एक आध्यात्मिक माहौल को बढ़ावा देती है, जो भाई बहन के बंधन को गहरा करती है। और राजस्थानी और मारवाड़ी समाज में एक खास परंपरा प्रचलित है, भाई अपनी पत्नी की चूड़ी पर लूम्बा राखी बांधना। ये इस प्रथा का पर विश्वास से उपजी है कि चूंकि पत्नी विवाह में साथी का प्रतिनिधित्व करती है, इसलिए उसकी भागीदारी के बिना समारोह अधूरा रहता है। इसके अलावा वे अपने पति के बराबर बहन की भलाई सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी साझा करती है। इस प्रथा धीरे धीरे यह प्रथा धीरे धीरे विभिन्न अन्य भारतीय समुदायों में भी लोकप्रिय हो रही है। तो इस बार रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त दोपहर एक बजकर तीस मिनट के बाद ही है, तो आप डेढ़ बजे के बाद ही राखी बांधें, क्योंकि सुबह से भद्रा काल में राखी ना ही बांधे तो बेहतर है। जय श्री कृष्णा, जय श्री राम।